कहानी वंचकता का फल। जो दूसरों को ठगने का प्रयत्न करता है, वो स्वयं ठगा जाता है। गंगा के किनारे एक नगर में साधु रहता था। साधु का मठ गंगा के किनारे पर ही था। उसके कई शिष्य भी उसके मठ में रहते थे। साधु ने मौन व्रत धारण कर रखा था, पर वो बड़ा कपटी था। उसने साधु के वेश में सारे नगर में अपना कपट जाल बिछा रखा था। बड़े बड़े सेठ और साहूकार भी उसके कपट जाल में फंसे हुए थे। एक दिन साधु अपने एक भक्त व्यापारी के घर गया। व्यापारी की एक बहुत ही सुंदर पुत्री थी। पुत्री को देखकर साधु के मन में बुराई पैदा हो उठी। उसने कुछ सोचकर अपना कपट जाल बिछा दिया। साधु बड़े ज़ोर से रोने लगा। रो रो कर कहने लगा, हाय हाय, अब क्या होगा? व्यापारी ने आश्चर्य भरे स्वर में साधु से पूछा, महाराज, आपने तो मौन व्रत धारण कर रखा था। कृपा कर बताइए, आपने अपना मौन व्रत क्यों तोड़ दिया? साधु ने आँसू बहाते हुए कहा, बेटा, तुम्हारी पुत्री तुम्हारे लिए बड़ी अमंगलकारिणी है। इसका विवाह होते ही तुम्हारे कुल का सर्वनाश हो जाएगा। अगर तुम अपना कल्याण चाहते हो तो अपनी पुत्री को एक संदूक में बंद करके संदूक को गंगा में बहा दो। संदूक के ऊपर दीपक जलाकर रख देना। साधु अपने मठ में चला गया, पर व्यापारी उसकी बात को सच मानकर उसी दिन से चिंतित रहने लगा। आखिर उसने साधु के कथनानुसार अपनी पुत्री को संदूक में बंद करके संदूक को गंगा जी में बहा दिया। उसने साधु की आज्ञा अनुसार ही संदूक के ऊपर दीपक जलाकर रख दिया। उधर साधु ने अपने शिष्यों को गंगा के किनारे पर बिठा रखा था। उसने शिष्यों को आज्ञा दे रखी थी कि अगर गंगा की धारा में कोई बहता हुआ संदूक दिखाई पड़े, जिस पर दीपक जल रहा हो तो उसे पानी से बाहर बाहर निकाल लेना और बिना उसे खोले हुए उसके पास पहुँचा देना। साधु के शिष्य प्रतिदिन बड़े ध्यान से गंगा के किनारे बैठकर धारा की ओर देखा करते थे। उधर जब व्यापारी अपनी पुत्री को संदूक में बंद करके संदूक को गंगा की धारा में बहाकर चला गया तो शीघ्र ही वहाँ एक राजपुत्र आ गया। राजपुत्र की दृष्टि संदूक पर जा पड़ी। संदूक पर जलते हुए दीपक को देखकर उसके मन में आश्चर्य पैदा हुआ। उसने शीघ्र ही संदूक को बाहर निकलवाया। उसने जब संदूक को खोलकर देखा तो अतीव सुंदर युवा अवस्था की बालिका। राजपुत्र ने बड़े आदर से बालिका को बाहर निकालकर उसके साथ विवाह कर लिया और संदूक में एक विशालकाय बंदर को बंद करके उसे पहले की ही भांति फिर गंगा में बहा दिया।
उधर साधु के शिष्य गंगा के किनारे बैठकर धारा की ओर देख रहे थे। जब उन्होंने संदूक को देखा तो वे झट पानी में कूदकर उसके पास पहुँचे और उसे पकड़कर उसे बाहर निकाल लाए। साधु के शिष्य संदूक को साधु के पास ले गए। साधु संदूक देखकर मन ही मन बड़ा प्रसन्न हुआ। उसने सोचा, अवश्य संदूक के भीतर व्यापारी की पुत्री होगी। अब वो उसके साथ विवाह करके सुख से जीवन व्यतीत करेगा। साधु ने रात में अकेले संदूक को खोला। पर यह क्या, संदूक को खोलते ही उसके भीतर से एक बहुत बड़ा बंदर उछलकर निकल पड़ा। बाहर बंदर बाहर निकलकर साधु को झपट झपट कर काटने लगा। उसने साधु को काट काट कर मुर्दा सा बना दिया। साधु तो मरा नहीं, किंतु उसकी आँखें, उसके पैर और उसके हाथ खराब हो गए। वो सदा के लिए मुर्दे के समान बन गया। जो लोग दूसरों को ठगने की बुराई करते हैं, उनका यही हाल होता है। कहानी से शिक्षा। साधु को लोभ नहीं करना चाहिए। लोभवश दूसरों को ठगने का प्रयत्न नहीं करना चाहिए। वंचकता बहुत बड़ा अवगुण है। जो मनुष्य दूसरों को ठगने का प्रयत्न करता है, वो स्वयं ठगा जाता है। कहानी समाप्त।